So today we will be starting chapter number two, My Body Parts, मेरे शरीर के अंग। Here are some loading points we, we on which we will be focusing in this chapter. So here is the first point, our body has different parts. <clears throat> Here is the first point, <clears throat> our body has different parts. हमारे शरीर के विभिन्न अंग होते हैं। Different body parts do different works. जो विभिन्न शरीर के अंग होते हैं वो विभिन्न कार्य करते हैं। Here is the third point we will which we will be focusing, which we will be reading in this chapter, our sense organs and their functions. हमारे इंद्रियां और उनके कार्य। सेंस ऑर्गन्स मीन्स इंद्रियां। So let's start. Our body is a living machine. जो हमारा शरीर है वो एक जीवित मशीन है। It has many parts. उसके कई अंग होते हैं। Each part has a different name. और हर एक अंग का एक विभिन्न नाम होता है। Each part does some certain function. जो हर एक अंग होता है हमारे शरीर का वो एक निश्चित कार्य करता है। फंक्शन मीन्स कार्य। फंक्शन का मतलब होता है कार्य। ये है एक हमारी बॉडी है, हमारा शरीर है ये। और शरीर में क्या-क्या होता है? एक शोल्डर होता है, knee, nose, chest, foot, neck, ear, stomach, arm, head, lips, leg, fingers, hair, eye, toes, thigh. तो शोल्डर कहाँ पे होते हैं? शोल्डर है हमारी ये, जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है, ये हमारे हैं shoulder. These are our shoulder. हमारी आर्म्स कहाँ हैं? ये, ये हमारी होती हैं आर्म्स, बाजुएं। नी, नी कहाँ है हमारे नी? ये होते हैं हमारे घुटने, ठीक है। These are, these are our knee. So now draw lines to match the names of the body parts with their names. So हम, हमें ये जो बॉडी है, ये जो हमारा शरीर है, इसके हम जो ये नाम लिखे हुए हैं साइड में, ये हम मैच करेंगे कि कौन सा हमारा बॉडी पार्ट कहाँ पर है, हमारे जो अंग है वो कहाँ पर, उसका क्या नाम है बॉडी पर।
Now draw lines to match the names of the body parts with their names. अब हम इस बॉडी, जो ये बॉडी दिखाई गई है हमें, एक शरीर दिखाया गया है, इसके जो ये नाम लिखे हुए हैं ये अब हम मैच करेंगे और देखेंगे कि कौन सा बॉडी पार्ट्स, जो हमारे बॉडी पार्ट्स है उनका क्या नाम है। शोल्डर, शोल्डर को हिंदी में कहते हैं कंधे। तो कंधे हमारे ये यहाँ पर हैं, यहाँ पर होते हैं हमारे कंधे। सो इसको आपको मैच करना है अपनी बुक्स में। नी, नी, नी मीन्स घुटने। घुटने कहाँ होते हैं हमारे? ये यहाँ पर, ये हमारे घुटने हैं। जो ये जोड़ होता है पैरों का, ये हमारे घुटने कहलाते हैं। नोज़, नोज़ कहाँ है हमारी? नोज़ है हमारी ये, इसको हम क्या कहते हैं? नोज़। ये हमारी नोज़ होती है, नाक, जहाँ से हम सांस लेते हैं। चेस्ट, चेस्ट मतलब होता है छाती। छाती ये, ये जो आपकी, ये जो आपकी बॉडी पार्ट है इसको कहते हैं हम छाती। ये जो आपका अपर पोर्शन होता है शरीर का, जो नेक से नीचे, ये जो ये है आपके, ये गर्दन कहते हैं इसको, और गर्दन से नीचे का जो ये हिस्सा होता है इसको कहते हैं छाती। फुट, जो आपके फुट होते हैं, फुट किसको कहते हैं? पैर। ये आपके फुट, पैर। फुट को हिंदी में क्या कहते हैं? पैर। F double O T, foot. Neck, अब आपका नेक कहाँ है? नेक कहाँ पे आपकी? ये है आपकी गर्दन, ये है आपकी गर्दन। जो गला है ये गला होता है आपका। हिंदी में नेक को कहते हैं गला या गर्दन। ईयर, आपके ईयर, ईयर कहाँ है आपके? ये है आपके ईयर। ईयर, ईयर से क्या करते हैं आप? सुनते हैं। स्टोमक, अब ये नेक्स्ट है स्टोमक। स्टोमक कहाँ है आपका? ये, ये होता है, स्टोमक को कहते हैं पेट। जो आप खाना खाना खाते हैं वो कहाँ जाता है? आपके सीधे यहाँ से मुंह से, माउथ से होते हुए पेट में। ये आपके इसको कहते हैं पेट। ये आपका है आर्म। आर्म होता है बाजू। ये है आपकी बाजुए, ये जो ये है आपकी बाजुए, ये पोर्शन जो आपका हाथों के जो हाथ है ये है आपकी बाजुए। Head, H E A D, head, ये है आपका हेड, ये सर जो ये आपका ये है, ये इस, इसको कहते हैं हेड। ये जो आपका ये लिप्स, अब आपके लिप्स कहाँ पे हैं? ये है आपके लिप्स।
लिप्स हिंदी में किसको कहते हैं? होठ। ये आपको मैंने कल वर्ड मीनिंग जो सेंड की हुई थी, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, इनके जो मतलब होते हैं। Leg, L E G, leg. Leg कहाँ है आपके? ये आपके हैं लेग। लेग, पैर। हिंदी में लेग को क्या कहते हैं? पैर। ये है आपकी फिंगर्स। नेक्स्ट, फिंगर्स कहाँ होती है? ये ये आपकी है फिंगर्स। ये आपकी फिंगर्स क्या करती हैं? फिंगर आपकी मदद करती है किसी भी चीज़ को टच करने में, कोई भी आप वर्क करते हैं उसको वर्क करने में। जैसे ये हमने पेंसिल पकड़ी हुई है तो ये हमें हेल्प करती है fingers. With the help of fingers we can touch anything, we catch we can carry anything. Hair, अब आपके हेयर कहाँ है? ये जो ये आपके पोर्शन है, ये ये है आपका हेयर, जो आपके सर पे बाल होते हैं। हेयर को हिंदी में कहते हैं बाल। ये आपका नेक्स्ट है आई, आईज। ये आपकी होती हैं टू लिटिल आईज। आईज का काम होता है देखना, आंखों का काम होता है देखना। हिंदी में आई को कहते हैं आंख। नेक्स्ट है ये आपका टोज। टोज कहाँ पे होते हैं? ये ये जो आपकी पैरों की उंगली होती है इसको कहते हैं टोज। हाथों की उंगलियों को क्या कहते हैं? फिंगर्स। और पैर की उंगलियों को कहते हैं टोज। और आपकी नेक्स्ट है थाई। थाई कहाँ पे? ये ये जो आपका हिस्सा है, ये ये पोर्शन है, इसको कहते हैं क्या? थाई। इसको कहते हैं थाई। पैर के ऊपर के हिस्से को कहते हैं थाई। जो ये T H I G H, और जो ये आपका हिस्सा होता है, जो ये आपका जोड़ होता है, ये पॉइंट्स होते हैं, जोड़ होते हैं, इनको कहते हैं नी, घुटने हिंदी में। और अब नेक्स्ट पोर्शन पे चलते हैं। आपका ये होता है नेक्स्ट आवर फ्रेंडली हेल्पर्स। अब हमारे शरीर के जो अंग हैं उनके कुछ कार्यों के बारे में पढ़ेंगे कि वो हमारे किस कार्य में मदद करते हैं। All parts of body help us to do different things. जो हमारे विभिन्न अंग होते हैं शरीर के, वो हमें विभिन्न कार्य करने में मदद करते हैं। We use our arms, hands and fingers too. हम अपनी बाजुओं का, हाथों का और उंगलियों का किस तरह से प्रयोग करते हैं। लिखने में हाथों का यूज़ करते हैं हम, क्लैपिंग में, तालियां बजाने में, और जो फिंगर्स होती हैं वो आपका हेल्प करती हैं केक कटिंग में। With the help of our hands we can cut the cake और एनीथिंग एल्स। किसी भी चीज़ को पकड़ने में हमारी बाजुएं, हाथ और उंगलियां हेल्प करते हैं। Walking, we use our legs and feet for walking, jumping, cycling, climbing. अब हम अपने पैरों का और पंजों का इस्तेमाल कैसे करते हैं? चलने के लिए, उछलने के लिए, साइकिल चलाने के लिए और कहीं पर भी चढ़ने के लिए, सीढ़ियों पर, पेड़ पर, दीवारों पर।
We have five fingers on each hand. अब हमारे हाथों में पांच उंगलियां होती हैं। All fingers have their special names. अब उन उंगलियों के स्पेशल नेम्स होते हैं, एक अलग उनके नेम होते हैं, उनको नाम दिया गया है। Try to match the name of the fingers. The baby finger, जो आपका बेबी फिंगर होता है, ये होता है आपका बेबी फिंगर। बेबी फिंगर को क्या कहते हैं? Little finger. The baby finger is known as the little finger. The next one is the fourth finger. The fourth finger is this just next to the little finger, just next to, to the baby finger, little finger is the our fourth finger is known as the ring finger. Okay, the next one is our finger that stands apart. The finger that stands apart. अब इनमें से ये चार उंगलियां एक साथ हो गई और जो स्टैंड्स अपार्ट, स्टैंड्स अपार्ट मतलब सबसे अलग होना, तो ये जो हमारा थंब है ये सबसे अलग रहता है। इन चार, ये चार उंगली लाइंस में होती हैं और ये इनसे अलग, स्टैंड्स अपार्ट, इसका मतलब होता है अलग खड़े रहना। तो अलग कौन खड़ा है हमारे हाथ पे, कौन सी उंगली अलग खड़ी है सबसे? थंब। जो हमारा थंब है वो हमारा सबसे अलग खड़ा हुआ है, तो इसको कहते हैं थंब। The tallest finger, अब हमारे हाथ में सबसे जो लंबी उंगली होती है वो कौन सी होती है? ये आपको चार उंगली दिखाई दे रही है, ये चार उंगली में से सबसे लंबी उंगली है ये वाली, ठीक है। The third one next to the little finger, the next to the little finger is our ring finger and next to the ring finger is our middle finger. It is the tallest finger in our hand. Okay, and the last one is the, the pointer finger. The pointer finger is our finger that is next to the middle finger. Okay, why it is known as the pointer finger? Because when we point out something or when we direct it to anyone, so we help, we use our this finger. So this finger helps us to point something. Like if I will be directing you to focus on a point, so I will be using this point. This is our point fing-, pointer finger and also known as the index finger. Okay, and that's from the today's class.